पेनिस इन्फेक्शन की बीमारी लिंग से संबंधित समस्याओं में से एक है, जो किसी भी उम्र में पुरुषों को परेशान कर सकती है। लिंग में संक्रमण के लक्षण बहुत आम से लेकर बहुत गंभीर तक हो सकते हैं। इन लक्षणों में त्वचा पर छोटे सफ़ेद धब्बे, लालिमा और खुजली या जलन को शामिल किया जा सकता है। खराब स्वच्छता या कॉन्डोम रहित सेक्स सहित अनेक प्रकार के जोखिम कारक लिंग में संक्रमण का कारण बन सकते हैं। लिंग में इन्फेक्शन की स्थिति से पीड़ित व्यक्ति इन जोखिमों को कम कर तथा उचित समय पर इलाज प्राप्त कर इसकी जटिलताओं से बच सकता है। इस लेख में आप जानेंगे कि पेनिस इन्फेक्शन क्या है, इसके लक्षण, कारण, जटिलताएं और जांच क्या हैं, तथा लिंग में इन्फेक्शन का इलाज और बचाव के बारे में। पेनिस इन्फेक्शन क्या है? लिंग में इन्फेक्शन को पेनिस यीस्ट इन्फेक्शन के रूप में भी जाना जाता है। ज्यादातर यीस्ट इन्फेक्शन खमीर संक्रमण को महिला स्वास्थ्य से संबंधित समस्याओं के रूप में जाना जाता है, लेकिन यह यीस्ट इन्फेक्शन पुरुषों के स्वास्थ्य को भी प्रभावित कर सकता है। लिंग में यीस्ट इन्फेक्शन होना एक सामान्य समस्या है। यह संक्रमण लिंग के किसी भी भाग जैसे लिंग की ऊपरी त्वचा, आंतरिक भाग तथा अन्य हिस्सों को प्रभावित कर सकता है। यदि लिंग में संक्रमण का इलाज उचित समय पर नहीं किया जाए तो यह समस्या दर्दनाक, असुविधाजनक और संभावित रूप से शर्मनाक लक्षणों के प्रकट होने का कारण बन सकती है। यदि यह संक्रमण रक्त प्रवाह में फैलता है तो यह गंभीर जटिलताओं को जन्म दे सकता है। ओवर द काउंटर दवाएं लिंग में इन्फेक्शन के उपचार में प्रभावी हो सकती हैं। एक मूत्र रोग विशेषज्ञ या चिकित्सक पेनिस यीस्ट इन्फेक्शन की स्थिति का निदान करने में सक्षम हो सकते हैं। पेनिस यीस्ट इन्फेक्शन के लक्षण। लिंग में संक्रमण के शुरुआती लक्षणों के रूप में निम्न को शामिल किया जा सकता है, जैसे लिंग पर लाल चकत्ते उत्पन्न होना, कभी-कभी लिंग पर सफेद चमकदार पैच दाग उत्पन्न होना, लिंग की त्वचा नम होना, पेनिस लिंग की फोरस्किन के नीचे एक गाढ़ा सफेद पदार्थ का पाया जाना, लिंग में खुजली और जलन का अनुभव होना, पेनिस में दर्द महसूस होना, सेक्स के बाद जलन, खुजली या दर्द का अनुभव होना, लिंग में लालिमा, सूजन और दर्द, फोरस्किन से बदबूदार गंध आना, लिंग की फोरस्किन को वापस खींचने में परेशानी होना, पैराफिमोसिस या फाइमोसिस की स्थिति, पपल्स, लिंग में गांठ की उपस्थिति, पेशाब करते समय जलन महसूस होना इत्यादि। लिंग में लालिमा, सूजन और दर्द जैसे लक्षण कुछ यौन संचारित रोगों सहित अन्य गंभीर समस्याओं की ओर संकेत कर सकती हैं, इसलिए लिंग में संक्रमण से संबंधित लक्षणों के प्रकट होने पर उन्हें अनदेखा न करें तथा डॉक्टर की तुरंत सलाह लें। Penis infection medicine. Penis infection या पेनिस यीस्ट इन्फेक्शन के अधिकतर मामलों में इलाज के दौरान सामयिक एंटीफंगल मलहम और एंटीफंगल क्रीम को प्रभावित क्षेत्र में लगाने की सिफारिश की जाती है। पेनिस यीस्ट इन्फेक्शन के लिए सिफारिश की जाने वाली एंटीफंगल क्रीम में निम्न को शामिल किया जा सकता है: माइकोनाजोल जैसे लोट्रिमिन एफ, इमिडाजोल जैसे कैनेस्टेन, क्लोट्रिमाजोल। गंभीर संक्रमण की स्थिति जैसे बेलेनाइटिस में ओरल फ्लूकोनाजोल और एक हाइड्रोकार्टिसोन क्रीम लिंग पर लगाने की सलाह दी जा सकती है।
कुछ स्थितियों में लिंग का इन्फेक्शन ठीक होने के बाद पुनः वापस लौट आता है, तब इस स्थिति में डॉक्टर दैनिक उपचार के कुछ समय बाद साप्ताहिक उपचार की भी सिफारिश कर सकता है।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।